सभी भाई बहनों को नमस्कार। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जब भी होली और दीपावली आने वाली होती है तो अधिकतर भाई बहनों को भूत प्रेत बाधा क्यों होने लग जाती है। चाहे वो कहीं से कोई उतारा करवा चुके हों, हवन करवा चुके हों, क्रिया करवा चुके हों, तरह तरह के जाप और पाठ क्यों ना करवा चुके हों, उनके शरीर में जहां भी पहले दिक्कत थी वो दिक्कत उन्हें फिर से शुरू होती हुई चली जाती है। क्या कारण है ऐसा? आज खास तौर पर बात करने वाले हैं होली के बारे में, क्योंकि होली का पर्व 8 मार्च 2023 को पड़ने वाला है और ऐसे काफ़ी सारे भाई बहन हैं जिनके हमारे पास कॉल्स और मैसेजेस आने लगे हैं कि उन्हें दिक्कत हो रही है। तो आखिर क्या करना चाहिए इस दिक्कत में और क्यों होती है ये दिक्कत, ये बात बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि क्यों ये दिक्कत आखिर बढ़ती हुई चली जाती है और क्यों ये समस्या समाप्त होने का नाम नहीं लेती। देखिए, होली का जो पर्व है, जब भी कोई तांत्रिक अपने भूत प्रेतों को या ऐसी नकारात्मक शक्तियों को भोग देता है तो आपको समस्या होने लग जाती है। आपके शरीर में अगर आपके घुटने में दर्द था तो आपको घुटने में ही दर्द होगा, अगर आपके कंधे में दर्द था तो आपको कंधे में दर्द होगा और कोई अलग टाइप की समस्या भी हो सकती है। इसका कारण क्या होता है वो समझ लीजिए। देखिए, फोन में जब हम अलार्म फिट करते हैं, अलार्म लगाते हैं सुबह उठने के लिए, किसी भी विशेष काम के लिए जब हम अलार्म लगाते हैं तो ऐसी सुविधा है कि आप 4, 5, 6, 10 अलार्म एक बारी में लगा सकते हैं। अगर आपका शत्रु आपके बिल्कुल पीछे पड़ गया है तो वो तांत्रिक को पैसे दे देता है और वो तांत्रिक या भगत या वो व्यक्ति कोई भी हो, वो आपके लिए उसकी जो नकारात्मक ऊर्जा की शक्ति होती है उसके साथ संकल्प के साथ ये प्रार्थना लगाता है कि इस साल में इस इस दिन इस व्यक्ति को समस्या होनी चाहिए। बस काम खत्म उसका। उसने संकल्प लगाकर अपना काम कर दिया और आपके लिए समस्या बढ़ती हुई चली जाएगी। जैसे उसने लगाया कि जनवरी की 15 तारीख को इस व्यक्ति को खास समस्या होनी चाहिए, होली के दिन इस व्यक्ति को समस्या होनी चाहिए, दीपावली के दिन होनी चाहिए, तो आपको समस्या होगी ही होगी, चाहे आपने कहीं से भी काम क्यों ना करवाया हुआ हो। पहली बात तो हुई ये। दूसरी बात ये होती है कि जिसमें तांत्रिक कोई संकल्प नहीं लगाता और ना ही किसी चीज को भेजता है, वो करता क्या है। मान लीजिए आपके पास पिछले साल 2021 में दीपावली के आसपास क्रिया हुई, अब जो होली और दीपावली है वो बहुत विशेष त्योहार है भारत में। तो ऐसे में जो तांत्रिक होगा उसकी जो भी नकारात्मक शक्ति होगी वो सबको ही भोग देता है। और अगर आपका तांत्रिक के साथ कोई कनेक्शन बना हुआ है तो आपको दिक्कत होगी ही होगी, क्योंकि तांत्रिक उस समय पर भोग दे रहा है अपनी नकारात्मक शक्ति को। ऐसे में वो नकारात्मक शक्ति आपके घर में, आपके शरीर में जहां भी उसने स्थान बनाया था वो एक्टिवेट हो जाती है और आपको पुनः उसी डर का अनुभव होने लगता है, असहज हो जाते हैं आप, पुनः आप डॉक्टरों के चक्कर लगाने लगते हैं, हॉस्पिटल के चक्कर लगाने लगते हैं और आप सोचते हैं कि मैंने तो अपना काम करवा लिया तो मेरे को ये दिक्कत क्यों होगी। एक और बात, आपने अगर काम करवाया है तो आपको वो दिक्कत उतनी बड़ी नहीं होगी, उस लेवल पर नहीं होगी। आप पुनः उसी भगत के पास, औजा के पास, पंडित जी के पास जाएंगे, वो कहेंगे नहीं कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हर व्यक्ति की इतनी पावर नहीं होती कि वो मलिनता को सही प्रकार से देख ले, बंधन को ठीक प्रकार से देख ले, कवच को ठीक प्रकार से देख ले। लेकिन हमारे यहाँ Lalit jyotish samadhan पर इस तरह की चीजों की बारीकी से जांच की जाती है। आप भी करवाना चाहते हैं तो अपना लेटेस्ट फोटो, नाम, एड्रेस और गोत्र दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप करके अपनी नेगेटिव एनर्जी की चेकिंग करवा सकते हैं। तो तांत्रिक के माध्यम से कैसे काम होता है, कैसे वो अपनी शक्तियों को भेजता है, ये मैंने बताया। अब करना क्या चाहिए, ये तो हो गई भाई समस्या, अब इसका समाधान क्या है। आपने कहीं से भी क्यों ना कोई इलाज करवाया हो, देखिए कोई भी व्यक्ति होता है ना, उसका जो स्वभाव होता है वो थोड़ा सा लापरवाह किस्म का होता है। जैसे ही उसको लाभ मिलना शुरू होता है तो जिस भी व्यक्ति ने उसे कोई पूजा पाठ बताई हो, कोई दान पुण्य बताया हो, किसी मंत्र का जाप बताया हो, मेडिटेशन करने को बताया हो, जैसे ही उसको शरीर में आराम मिलने लगता है वो पुनः भौतिक दुनिया की चकाचौंध में खो जाता है। उसे लगता है नहीं अब बस सब ठीक है, सब बढ़िया हो गया, चलो पहले जैसा जीवन जीना चाहिए। ऐसे में ही जब आपके ग्रह नक्षत्र कमजोर होते हैं, अमावस्या, होली और दीपावली जैसे त्यौहार आते हैं, तो पुनः आपका समस्या हो जाती है। करना क्या है वो बहुत ध्यान से सुनिए। किसी भी भगत ने, औजा ने, पंडित जी ने आपको जो भी मंत्र दिया था, आपको पता लग गया, मेरी वीडियो देखने के माध्यम से ही आपको पता चल गया कि होली आने वाली है, दीपावली आने वाली है, अमावस्या है, तो मंत्र जाप जरूर करें। मानसिक रूप से जाप करना है, अपनी जीभ को अपने ऊपर वाले तालू से लगाकर मानसिक जाप करें, चलते फिरते जाप करते रहें। अगर किसी ने कुछ आपको बांधने के लिए उस विशेष समय पर बताया है तो बांध लें। मैं यहाँ पे एक चीज़ बता देता हूँ क्या करना है आपको। आपको एक लाल कपड़े में हनुमान जी के नाम से नौ लौंग बांध लेनी है, फूल वाली।
अपने हाथ में इस जगह पर आप लाल कपड़े में बांध लेना और जब होली के 15-20 दिन निकल जाए तब इसे आप खोल के जल प्रवाह कर सकते हैं। राम जी की कृपा से, हनुमान जी की कृपा से आप नकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव से बचे रहेंगे। हाँ, अगर किसी ने आपको कोई विशेष उपाय दिया हुआ है पहले से, जैसे हम जब किसी का इलाज करते हैं तो उनको विशेष उपाय देते हैं, इसी तरीके से आपके पास कोई विशेष उपाय पहले से है, कोई मंत्र पहले से है, तो आप उसका जाप वैसे ही करते रहें जैसे किसी ने, भगत ने, औजा ने, पंडित जी ने आपको बताया है, आप उसका जाप वैसे ही करते रहें। इस समय पे अगर कोई विशेष दान पुण्य करने के लिए बोला हुआ है तो वो दान पुण्य जरूर करें। एक बहुत विशेष बात इस समय पर आप ध्यान रखें, अगर घर में बेवजह की लड़ाई हो रही है, आपके सीनियर के साथ आपके ऑफिस में आपका झगड़ा चल रहा है, जीवन बिल्कुल अस्त व्यस्त सा हो गया है, तो एक बार जरूर कैलेंडर में जाके देख लेना कि अमावस्या तो निकट नहीं है, कहीं होली तो दीपावली तो निकट नहीं है, तो बिल्कुल सतर्क और सावधान हो जाना। और आज के वीडियो के माध्यम से जो जो उपाय और जो जो सावधानियां मैंने आपको बरतने के लिए बोला वो जरूर कर लेना। ऐसा अगर आप करेंगे तो व्यर्थ की चिंताओं से बचे रहेंगे, व्यर्थ की भूत प्रेत बाधा से बचे रहेंगे। देखिए, बहुत से लोग कहते हैं कि हम बहुत साइंटिफिक हैं, हम तो बहुत पढ़े लिखे हैं। उन सभी से मेरा यह आवेदन है, मेरी ये विनती है, आप कितने भी साइंटिफिक क्यों ना हो, अगर कुछ छोटे-छोटे घरेलू उपाय करने से आपका और आपके परिवार का लाभ हो सकता है तो आखिर ये उपाय क्यों ना करे जाए। कमेंट के माध्यम से बताना कि अगर आप साइंटिफिक भी हैं लेकिन इन छोटे उपाय से अगर आपका परिवार सुरक्षित रहता है तो इन्हें करने में क्या बुराई है। तो दोस्तों, इन्हें आप करिए। और होली निकट है, इसीलिए मैंने ये आज का वीडियो बनाया हुआ है। जो भी भाई बहन हमारे चैनल Lalit jyotish samadhan पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे भाई बहनों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जिनको इससे लाभ मिल सके। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।